Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और react material UI की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं Container की। अब यहाँ पे मैंने लेआउट वर्ड भी लिखा हुआ है। लेआउट का मतलब है कि जो Container होता है हमारा, ये लेआउट टाइप का कंपोनेंट होता है। आपको पता है कि पहले हमने इनपुट टाइप के कंपोनेंट्स पढ़े थे, जो कि बटन होते हैं, इनपुट बॉक्स होते हैं, स्लाइडर्स होते हैं, चेक बॉक्स होते हैं, वो सारे इनपुट टाइप के कंपोनेंट होते हैं क्योंकि वो यूज़र से इनपुट लेते हैं। और Container हमारी लेआउट को हैंडल करता है, मार्जिन, पैडिंग और कितनी विड्थ रखनी है, कितनी हाइट रखनी है, सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है, इसलिए इसको लेआउट Container कहते हैं। अब ये Container करेगा क्या, जो हमारे वेब पेज के ऊपर कंटेंट होता है उसको बेसिकली रिस्पॉन्सिव बनाने का काम भी करता है और उसको एक तरीके से मैनेज भी करता है, हैंडल भी करता है, एक रैपर के अंदर कंट्रोल करके रखता है। कैसे, मैं आपको बताऊंगा। एक चीज़ आपको मैं बता देता हूँ, Container हमारी स्क्रीन साइज़ के भी हिसाब से भी यूज़ होते हैं। वैसे तो आपको यूज़ करके बताऊंगा, बट आप एक बार के लिए नाम सुनोगे तो आपको लगेगा कि वो फैमिलियर हैं अगर आपने बूटस्ट्रैप के साथ में कभी काम करा है तो। Container के साथ में हम प्रॉपर्टी बेसिकली यूज़ करते हैं मैक्स विथ, और मैक्स विथ के अंदर हम लगाते हैं एल जी, जब हमें एक कंप्लीट बड़ी स्क्रीन साइज़ के लिए बनाना होता है या फिर वहाँ पे हमें उसको रिस्पॉन्सिव लेआउट में कन्वर्ट करना होता है। और M D medium screen size के लिए, S M small screen size के लिए और S X mobile screen size के लिए बेसिकली यूज़ होता है, राइट। और एक फिक्स भी होती है इसकी प्रॉपर्टी, वो भी मैं आपको बताऊंगा। सारी की सारी यूज़ करके बताने वाला हूँ, डोंट वरी। अभी हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Container लेने के लिए हम इसको इंपोर्ट करेंगे, तो just import something from at the rate material U I core, और यहाँ पे मैं लिखूंगा Container, और इस Container को मैं बेसिकली यूज़ करूँगा यहाँ पे, राइट। अब मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा तो इसके अंदर कुछ टेक्स्ट भी होना चाहिए, तो मैं इसके ऊपर ही पूरा रैपर बना लेता हूँ। तो यहाँ पे लिखता हूँ Container, और यहाँ पे इसके अंदर मैं लिख देता हूँ हमारा जो टेक्स्ट था वो। अब जैसे आप इसको देखोगे और इसको सॉरी रिफ्रेश करता हूँ मैं इसको, तो आपको थोड़ी सी यहाँ पे जगह बची हुई मिल गई है, राइट। क्योंकि जब हमने आ, ये Material UI का Container यूज़ करा है तो इसने अपनी एक विथ दी है और उसके हिसाब से थोड़ा सा साइज़ को ड्रॉप करता है, राइट। आप देख सकते हो इसने जो मैक्स विथ लिया है वो बारह सौ अस्सी ली है, और बारह सौ अस्सी आती है बेसिकली एल जी के कॉन्टेक्स्ट के अंदर, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट एल जी वाला कॉन्सेप्ट फॉलो करता है। अब मैं क्या करता हूँ इसको, ताकि हमें दिखाई दे कि कहाँ तक ये है कहाँ तक नहीं है, क्योंकि एक्चुअली देखा जाता है पता नहीं चलता कि यहाँ से कितनी मार्जिन कितनी पैडिंग है। तो मैं बेसिकली इसको एक कलर दे देता हूँ स्टाइल, और स्टाइल के अंदर मैं इसको दूंगा बैकग्राउंड कलर, और बैकग्राउंड कलर हो सकता है लेट्स से हमारा स्काई ब्लू, राइट। और स्काई ब्लू दूंगा तो आप देख सकते हो कि ये कहाँ तक हमें फीड कर रहा है, वो हमें यहाँ तक फीड कर रहा है, राइट। तो ये हमारा बारह सौ अस्सी यानी कि मैक्सिमम स्क्रीन साइज होता है। अब मैं इसको थोड़ा छोटा करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे यहाँ पे लिख देता हूँ मैक्स विथ, अपने आप नहीं ले रहा है, जस्ट यूज here D, और इसको मैं यहाँ पे लिख दूंगा M D. Sorry my bad, actually मैं इसको यहाँ पे लिख रहा हूँ, मुझे Container के ऊपर लिखना है। और ये जो स्टाइल है ये भी मैं Container के ऊपर ही लगानी है। सो माई बैड, मैंने यहाँ पे लगा दिया, बट आप ध्यान रख सकते हो इसको, राइट। सो आप देख सकते हो, ओके सो स्टार्टिंग से दिखाएं तो मैं आपको यहाँ से सबसे पहले एम जी हटाता हूँ यहाँ से, और देख सकते हो कि ये 1280 स्क्रीन साइज़ यहाँ तक कवर कर रहा है, राइट। और ये कंप्लीट स्क्रीन साइज़ ले रहा है। और जो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे मैक्स विथ लगाता है वो एल जी लगाता है, और एल जी का मतलब होता है जहाँ पे अगर मैं एल जी लगाऊंगा तो भी आपको इतना ही मिलेगा। लार्ज स्क्रीन के जो डेस्कटॉप्स होते हैं वहाँ पे देखिए सेम स्क्रीन ले रहा है, और जैसे हम इसको छोटा करते जाएंगे छोटा होता जाएगा अपने आप से, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे स्क्रॉल दे देगा, तो ये रिस्पॉन्सिव यूआई भी अपने आप में देता है, राइट। और अगर मैं यहाँ पे एम डी लगा देता हूँ तो ये क्या करेगा, इसका जो साइज़ होता है वो श्रिंक कर देगा एम डी तक, राइट। अब ये जो इसका स्क्रीन साइज़ है मैक्स वो है 960, यहाँ पे आप देख सकते हो। सो जैसे जैसे मैं इसको छोटा करूँगा तो ये छोटा होता जाएगा इस तरीके से, राइट। और बाद में इसका स्क्रीन साइज भी अपने आप श्रिंक होने लग जाएगा। ग्रेट, ऑल राइट। सो अगर हमें और छोटा करना हो इसको तो हम यहाँ पे बेसिकली यूज़ कर सकते हैं S M, my bad, S M, और जैसे हम इसमें एस एम यूज़ करेंगे तो ये और छोटा कर देगा। और इसके अंदर एक और छोटा होता है मोबाइल साइज़ के लिए एक्स एस, राइट, और इसको और भी छोटा करके यहाँ पे दिखाता है। अब आपको सारे के सारे साइज़ कंपेयर करने हैं तो बेसिकली ये अलग-अलग स्क्रीन साइज़ के लिए होते हैं, तो आप क्या कर सकते हो, इनको कॉपी पेस्ट कर सकते हो 2 3 4, और मैं यहाँ पे लगा देता हूँ एस एम, एम डी और यहाँ पे एल जी, राइट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सबका अपना अपना स्क्रीन साइज होता है, यहाँ पे देखिए, राइट। और एक चीज़ और होती है यहाँ पे, वो होती है फिक्स्ड। अब मैं यहाँ पे आपको फिक्स्ड भी यूज़ करके दिखाता हूँ। वो प्रॉपर्टी इसकी नहीं होती है, मैक्स विथ की नहीं होती है, वो अपने आप में एक फिक्स्ड प्रॉपर्टी होती है, राइट, फिक्स्ड नाम से होती है। तो ये भी आप सबसे लास्ट में देख पाओगे, ये देखिए। और फिक्स प्रॉपर्टी क्या करती है, अपने आप में एल जी का साइज रखती है बाय डिफॉल्ट, बट धीरे धीरे जैसे इसको छोटा करते हैं तो यहाँ पे अपने आप स्मॉल होती जाती है। देखिए ये वाली जो प्रॉपर्टी है ये अपने आप से ही साइज लेती है, जैसे इसको छोटा करेंगे अपने आप और छोटी हो, हो जाती है। अब यहाँ पे और छोटे हो गई, जैसे ही स्क्रीन साइज तक हम पहुँचते हैं इस तरीके से, राइट। ये देखिए, और लास्ट के अंदर आके देखा जाए तो सारी की सारी स्क्रीन साइज है वो सेम लेवल पे आई गई हैं। सो, इस तरीके से रिस्पॉन्सिव साइट्स बनती हैं और आने वाली वीडियोस में और डिटेल में देखेंगे इनको। बट Container का बेसिकली यही काम होता है कि हमारे कंटेंट को रैप करे और उसको स्क्रीन साइज के हिसाब से छोटा या बड़ा करके दिखाता रहे, right. So thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा। Bye bye, take care.